Assalamualaikum grade 2, but I hope you all are fine Today we will start our next unit Addition तो आज हम unit addition पढ़ेंगे Addition का मतलब आप सबको पता है Addition मतलब add करना Plus करना, जमा करना ठीक है मेरी जान, आप लोग grade 1 में भी Addition chapter पड़कर आचुके हैं आज हम addition की working करेंगे, तो आज हम अपनी Copy की working की तरफ आजाते हैं सबसे पहले आप लोगों ने Unit Addition का title page बनाना है Copy में इस तरीके से, ठीक है मेरा बच्चा Underline करना है, देन आपने इस तरह से lines draw करनी है जितनी gap के साथ teacher ने lines draw की है इसके बाद question number 1 है Two digit addition with carrying ठीक है, यहाँ पर देखी अब carry के साथ addition है, ठीक है, without carrying नहीं है मतलब हमें carry लेनी है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुए with carrying, ठीक है जिसे 36 में हमने add कि 24, तो मैं पता है 6 और 4 मिला कर कितने बनते हैं 10 बनते हैं, तो हम पूरे 10 तो यहाँ नहीं लिखते, यहाँ हम 0 right करेंगे और 1 उपर carry चला जाएगा, ठीक है 3 और 2 कितने होते हैं, 5 अब यह जो carry होती है, वो इसमें plus करेंगे, ठीक है, add करेंगे 3 plus 2, 5 होते है 5 में हमने 1 plus किया carry का तो 6 हो गया, तो answer is 60 ठीक है मेरा बच्चा, इसी तरह 46 plus 16, तो क्या होगा 6 plus 6 क्या होते है, 12 होते है 2 यहाँ, 1 उपर carry 4 plus 1, 5 5 में carry का 1 add किया तो 6, answer is 62 यह दोनों भी मेरा बच्चा इसी तरह से आप लोगोंने solve करने है